आपका हमारे चैनल में स्वागत है। तो आज का हमारा टॉपिक HT Line और LT Line के बारे में है। इसमें हम ये पढ़ने वाले हैं कि HT Line और LT Line क्या होते हैं, उनका यूज क्या होता है और वे कहाँ कहाँ यूज होते हैं, ये सब हम इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं एचटी और एलटी के full form से। तो एचटी का full form Hightension होता है और एलटी का full form Lowtension होता है। दोस्तों पहली बात ये है कि टेंशन का मतलब क्या होता है। टेंशन एक फ्रेंच वर्ड है जिसको हिंदी और इंग्लिश में वोल्टेज कहा जाता है, इसलिए हम HT Line को हाई टेंशन लाइन या हाई वोल्टेज लाइन भी कह सकते हैं और LT Line को लो टेंशन या लो वोल्टेज लाइन भी कह सकते हैं। दोस्तों अब हम एचटी और LT Line का वोल्टेज रेंज देखते हैं। तो Lowtension line voltage range 1000 volt से कम रहता है, मतलब ही एक केवी से कम रहने वाले लाइन को लो टेंशन लाइन कहते हैं। दोस्तों एलटी सप्लाई दो भागों में बटा होता है, सिंगल फेज और थ्री फेज। हमारे भारत में सिंगल फेज का वोल्टेज 230 वोल्ट होता है और थ्री फेज का वोल्टेज 440 या 415 वोल्ट होता है। दोस्तों हमारे घरों में सिंगल फेज लाइन आती है, मतलब ही 230 वोल्ट हमारे घरों में आता है। अगर लोड ज्यादा होगा तो सिंगल फेज की जगह थ्री फेज का यूज किया जाता है। थ्री फेज में 440 वोल्ट होता है। थ्री फेज इंडस्ट्री या फैक्ट्रियों में यूज किया जाता है। दोस्तों अब हम HT Line का वोल्टेज देखेंगे। हाई टेंशन लाइन में 11 केवी, 22 केवी और 33 केवी तक के लाइन को HT Line कहते हैं। मतलब ही 33 केवी तक के वोल्टेज लाइन को हाई टेंशन लाइन कहा जाता है। मतलब ही वोल्टेज 1000 वोल्ट मतलब ही 1 केवी से कम होगा तो उसे LT Line और 11 केवी से लेकर 33 केवी तक होगा तो उसे HT Line कहा जाएगा। तो अब हम ये देखते हैं कि HT Line और LT Line में कितने वायर का यूज होता है। LT Line को स्टार में डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है। इस डिस्ट्रीब्यूशन के लिए चार वायर की जरूरत रहती है और इसमें न्यूट्रल वायर की जरूरत रहती है। HT Line को डेल्टा में डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है। इस डिस्ट्रीब्यूशन के लिए तीन वायर की जरूरत रहती है और इसमें न्यूट्रल वायर की जरूरत नहीं होती। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और कुछ डाउट होगा तो कमेंट कीजिए और ऐसे ही हिंदी डब वीडियो के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।